नमस्कार, NEWS STATION में आपका स्वागत है। इस समय की सबसे बड़ी खबर है, साइक्लोन Amphan कमजोर पड़ गया है। ये काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। इस समय की अगर हम बात करते हैं तो आपको हम ताज़ा बुलेटिन दिखाएंगे कि किस तरीके की स्थिति है। आइए पहले सैटेलाइट इमेजरी पर नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पर जो सैटेलाइट इमेजरी आ रही है, अगर हम उसकी बात करें तो यहाँ आप आराम से देख सकते हैं कि किस तरीके से इसमें आंख गायब हो चुकी है, यानी जो इसकी आंख थी वो अब फ़िलहाल नहीं है, यानी इसकी स्पीड कम हो चुकी है। और स्पीड कम होने के साथ-साथ हम कह सकते हैं इसका, अ, ये कहना कि तेज़ी से पश्चिम बंगाल की तरफ बढ़ चला है, ये निश्चित तौर पर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि क्या स्थिति है, इसमें स्पाइरल बेंड्स की क्या हालत है, तो वो आप देख सकते हैं। आंख धुंधली हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आंख धुंधली हो चुकी है, है लेकिन धुंधली हो गई है। तो ये स्थिति लगातार बनी हुई है। और इसके अलावा अगर हम इस समय के बुलेटिन की बात करें तो बुलेटिन क्या कह रहा है इस समय की अगर हम देखें तो क्या स्थिति है वो मैं आपको बताना चाहता हूं। तो ताज़ा जो बुलेटिन मौसम विभाग ने जारी किया है उसमें कहा गया है कि ये अब सुपर साइक्लोन नहीं रह गया है, यानी सुपर साइक्लोन कैटेगरी से ये नीचे आ चुका है। इसमें हवाओं की रफ्तार कुछ कम हुई है, जिसकी वजह से ये अब ये सुपर साइक्लोन नहीं रह गया है। आइए दिखाते हैं कि क्या कह रहा है ताज़ा बुलेटिन। इस समय की अगर हम बात करें तो ये, अ, साइक्लोन Amphan इस समय की जो स्थिति है उसको दिखा रहे हैं हम आपको कि क्या स्थिति है। और यहाँ पर पारादीप से ये 520 किलोमीटर की दूरी पर है, 670, अ, किलोमीटर की दूरी पर हम कह सकते हैं दीघा से है। और साथ ही साथ ये अब धीरे-धीरे कमज़ोर पड़ने लगा है। It is very likely to weaken into a extremely severe cyclonic storm. अब ये काफ़ी कमज़ोर होना शुरू हो चुका है। ये अच्छी खबर है। अगर हम, अ, तमाम लोगों के लिए बात करें जो लोग घबराए हुए थे तो उनके हिसाब से ये काफ़ी अच्छी खबर है। हालांकि मौसम विभाग अभी भी यही कह रहा है कि 155 और 165 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये, अ, क्रॉस करेगा। मैक्सिमम सस्टेन्ड wind speed की बात कर रहा है। जब ये, अ, हम कह सकते हैं कि पश्चिम बंगाल पहुंचेगा तब ऐसी बात की जा रही है। लेकिन ये स्थिति निश्चित तौर पर बदलेगी, क्योंकि अभी की अगर हम बात करते हैं तो इस समय जो स्थिति है उसमें निश्चित तौर पर कहा जा सकता है ये सिर्फ एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म रह गया है और इसकी स्पीड धीरे-धीरे कम होती चली जाएगी। और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि बुलेटिन क्या कह रहा है। 19 तारीख यानी आज शाम तक या देर रात तक ये इसकी स्पीड हम कह सकते हैं 180 से 190 किलोमीटर प्रति घंटे की रह जाएगी, इसके अंदर जो हवाएं चल रही हैं। और 20 तारीख की सुबह ये स्पीड और घट जाएगी, 170 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रह जाएगी। और उसके बाद हम कह सकते हैं शाम होते होते इसकी स्पीड 135 से 145 किलोमीटर प्रति घंटे, और इसके बाद की अगर हम बात करें तो 21 तारीख को इसकी स्पीड सिर्फ 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे रह जाएगी। तो कहीं ना कहीं एक राहत भरी खबर है और इसमें और भी कमी आने की आशंका है, यानी जो इस समय हवाएं दिखाई जा रही हैं कि इस स्पीड से आएंगी, इसमें काफ़ी कमी आने की आशंका है। तो कहीं ना कहीं एक राहत भरी खबर है, क्योंकि इस समय अगर साइक्लोन की अगर हम बात करें, सुपर साइक्लोन की स्थिति में था, लेकिन उसमें हवाएं कम पड़ गई, यानी कमजोरी आ गई उसके अंदर। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी ताकत कम हो रही है। ताकत कम हो रही है, जैसे जैसे ये landfall की तरफ चलेगा या हम कह सकते हैं मेन लैंड की तरफ चलेगा, वैसे वैसे हम कह सकते हैं कि इसकी ताकत और कम होती चली जाएगी। जब ये landfall करेगा तो ऐसी उम्मीद की जा रही है कि ये सिर्फ और सिर्फ साइक्लोन रह जाएगा। साइक्लोन का मतलब है नुकसान तो पहुंचाएगा, लेकिन उतना नहीं जितनी आशंका है, और इसका एरिया भी कम हो जाएगा, यानी जिस इलाके में इसका इम्पैक्ट होना है वो इलाका भी छोटा रह जाएगा। तो आइए हम दिखाते हैं कि क्या स्थिति होगी। तो यहाँ पर अभी भी मौसम विभाग कह रहा है कि हैवी रेनफॉल होगी, कहाँ कहाँ होगी, उड़ीसा में होगी और साथ ही साथ West Bengal में होगी। और जो डिस्ट्रिक्ट हैं जिनकी बात की जा रही है, east Medinipur, south and north 24 Pargana, इन सब जगहों पर हम कह सकते हैं 20 और 21 तारीख को भारी बारिश की आशंका मौसम विभाग जता रहा है। और विंड स्पीड भी धीरे-धीरे कहा जा रहा है कि जो पहले कहा जा रहा था उससे काफ़ी कम होने की आशंका अब बन गई है। तो कहीं ना कहीं एक राहत भरी खबर है और साथ ही साथ तमाम चीज़ों के बारे में अभी भी मौसम विभाग लगातार वार्निंग दे रहा है। और इस समय की स्थिति जब बुलेटिन ये जारी किया गया था तब की स्थिति हम दिखा रहे हैं कि क्या रही होगी। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि जो कोन ऑफ अनसर्टेनिटी है जिसकी हम बात कर रहे हैं वो कम एरिया को अपने दायरे में लिए हुए है। तो कहीं ना कहीं एक राहत की बात है, राहत की खबर है। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके की स्थिति बनेगी। अगर हम ट्रैक ऑफ साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ताज़ा बुलेटिन है, लिहाजा इसमें तमाम जानकारी अपडेट हो चुकी है। तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जब ये landfall करेगा तब इसकी स्पीड कम हो जाएगी। तो ये एक बड़ी राहत की खबर है। दूसरी बात यह है कि इसका जो डीप डिप्रेशन में जब तक यानी एक 21 तारीख तक रहेगा तो डीप डिप्रेशन का जो एरिया है वो हम कह सकते हैं कि बांग्लादेश में ही ख़त्म हो जाएगा। तो ये दो बड़ी खबर है क्योंकि इसका जो ताकत है वो कम हो रही है। ताकत कम होने का मतलब हुआ कि उत्तरी उड़ीसा की तमाम जगहों जहां के लिए वार्निंग जारी की गई है वहां एक राहत भरी खबर है उनके लिए। दूसरी चीज़ ये है कि सुंदरबन में जिस तरीके से ये कहा जा रहा था कि एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन के तौर पर ये दाखिल होगा, तो वैसा नहीं होना है। तो ये दोनों चीज़ें हम कह सकते हैं निश्चित तौर पर एक राहत वाली चीज़ है और राहत इतनी बड़ी राहत है जिसको आप आ, हम कह सकते हैं कि तमाम प्रशासन के लिए ये राहत भरी सांस लेने का टाइम है। और लेकिन अभी भी तैयारियां उनको रखनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर हम साइक्लोन की बात करते हैं तो साइक्लोन में जो विंड होती है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ज़्यादा होती है। तो अगर तेज अंधड़ जैसी भी स्थिति हुई है, साथ ही साथ बादल हुए, उसमें ढेर सारे बारिश हुई और कड़कड़ाती हुई बिजली हुई, तो इन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं नुकसान होने की हमेशा आशंका रहती है। लिहाजा प्रशासन को सतर्क रहना पड़ेगा, साथ ही साथ लोगों को भी सतर्क रहना पड़ेगा। लेकिन इसका अब दायरा कम हो गया है। सुंदरबन के तमाम इलाकों में इसका असर रहेगा, साथ ही साथ पश्चिम बंगाल के हम कह सकते हैं कुछ जिलों में इसका असर रहेगा, जिसमें ईस्ट एंड वेस्ट मेदिनीपुर, साथ ही साथ साउथ एंड नॉर्थ 24 परगना, उन जगहों पर इसका असर देखा जाएगा। लेकिन जिस तरीके से पहले कहा जा रहा था एक बड़े इलाके में इसका विनाशकारी असर हो सकता है, वैसा नहीं होने जा रहा है।